सदोम और अमोरा का आज इतिहास पढ़ लीजिए आप। सदोम और अमोरा को यीशु मसीह ने नाश कर दिया। आज वो जगह जो है बिल्कुल भी पनप नहीं सकती है, उसके ऊपर कुछ भी बनाया नहीं रहा, आज भी वो वीरान पड़ी हुई है। ये सबसे बड़ा उदाहरण है। प्रभु यीशु मसीह के मधुर नाम में आप सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको बताए से आशीष दे, आमीन। हम बात कर रहे हैं प्रकाशित वाक्य की पुस्तक के विषय में। प्रकाशित वाक्य के इस श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। हम बात कर रहे हैं प्रकाशित वाक्य के जो 7 भाग किए थे, उस 7 भाग के दूसरे भाग अर्थात 7 कलीसियाओं के नाम पर। जी हाँ, और पिछले संदेश से हम लोग सीख रहे हैं प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय उसके 20 पद से। जी हाँ, 20 पद से हम लोग सीख रहे हैं और इसमें हमने नाम रखा था 7 दीपक 7 कलीसियाएं। और इन 7 दीपक 7 कलीसियाओं के 3 भाग जो है, जो संदेश हो चुके हैं इसके, और आज जो है हम चौथे भाग के विषय में बात करेंगे। पिछले संदेश में हमने सीखा था प्रकाशित वाक्य 1 अध्याय उसके 20 पद से मंदिर के बारे में, नए यरूशलेम के बारे में, दीपक के बारे में और यीशु मसीह के बारे में जो 7 कलीसियाओं का दीपक है, यानी 7 आत्माओं के बारे में जो है, जो परमेश्वर के समक्ष जो 7 दीपक जल रहे हैं वो 7 आत्माएं हैं। और पिछले संदेश में हमने ये भी सीखा था कि प्रभु यीशु मसीह जो है वो उस यरूशलेम का, नई यरूशलेम का जो है, जो स्वर्ग के अंदर है, उसका वो दीपक है। और जब यीशु मसीह दीपक है तो इसका मतलब क्या है? देखिए, पवित्र स्थान में जो 7 दीवट हुआ करते थे और जिसके ऊपर 7 दीपक रखे होते थे, वो एक ही चीज का बना होता था और उस एक भाग का बना होता था, और उसी में वो 7 दीपक जो थे वो उसी के अंदर उसी के तरीके से बनाए गए थे, वो कहीं अलग से जोड़ के नहीं बनाए गए थे। इसलिए इन चीजों को समझना जरूरी है कि जब यीशु मसीह को दीपक कहा गया है तो वो दीपक जो है वो उसकी 7 आत्माएं यीशु मसीह है। खुद यीशु मसीह एक है। जी हाँ, आत्माएं बहुत ढेर सी आत्माएं या बहुत ढेर से परमेश्वर नहीं है। यहाँ पर बहुत ढेर से परमेश्वर की बात नहीं कर रहे हैं। यीशु मसीह जो आत्मा है, क्योंकि परमेश्वर का वचन भी कहता है कि परमेश्वर आत्मा है, और यीशु मसीह जब आत्मा है, उस आत्मा के 7 रूप है, वो आत्मिक रूप या उस आत्मा के 7 रूप जो हमने यशायाह 11 अध्याय और उसके 2 पद में भी देखा था। हम पिछले 3 रूपों के बारे में, उसके 3 आत्मिक रूपों के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे आज उसके चौथे आत्मिक रूप के बारे में या चौथी उसकी आत्मा के रूप के बारे में जो है हम पढ़ेंगे। हम निकाल सकते हैं प्रकाशित वाक्य 2 अध्याय और उसका 18वां पद।
यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, थुआतीरा की कलीसिया के दूत को ये लिख, परमेश्वर का पुत्र जिसकी आंखें आग की ज्वाला के समान और जिसके पांव उत्तम पीतल के समान है, वो ये कहता है कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह का जो है थुआतीरा की कलीसिया के अंदर जो उसका रूप प्रकट हो रहा है वो अलग रूप प्रकट हो रहा है, उसका आत्मा का रूप अलग प्रकट हो रहा है, आत्मिक रूप अलग दिखाया जा रहा है। जी हाँ, ये ध्यान देने की बात है। और ये उसकी आंखें आग की ज्वाला और उसके पांव उत्तम पीतल के समान है, इसके विषय में हम पिछले संदेशों में बहुत गहराई के साथ पढ़ चुके हैं, इसलिए यहाँ पर बहुत गहराई की बात नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ एक रिवीजन के तौर पे उनको समझने की कोशिश करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि यीशु मसीह जो उसका जो आत्मिक रूप है वो क्या है इस कलीसिया के लिए, या इस कलीसिया के युग के लोगों के लिए क्या है उसका आत्मिक रूप है और इसका क्या अर्थ है। जब हम सात कलीसियाओं के विषय में जाएंगे तब हम इसके विषय में सीखेंगे। यहाँ क्या है, क्योंकि जब हम कहते हैं उसकी आंखें आग की ज्वाला के समान है, तो जब आप इब्रानियों 12:29 पढ़ेंगे तो वहां लिखा है हमारा परमेश्वर भस्म करने वाली आग है। जी हाँ, एक आग के समान वो भस्म कर देता है। किस चीज को? देखिए, वो धार्मिकता को, पवित्रता को भस्म नहीं करता है, क्योंकि धार्मिकता और पवित्रता जो है कभी भी परमेश्वर रूपी आग से भस्म नहीं होती है। और अगर कोई उन्हें भस्म करना भी चाहेगा तो परमेश्वर उसे भस्म नहीं होने देता है। आप डैनियल के तीन दोस्तों के बारे में पढ़ लीजिए, जहां पर तीन दोस्तों को आग के अंदर डाला गया था, सदरक, मेशक, अबेदनगो को, और उनको जो है ये संसारिक आग भी जो थी भस्म करने नहीं पाई। परंतु जब उनके दोस्तों को निकाला गया और जिन्होंने डाला था उसको, वो जो थे उस आग से भस्म हो गए थे। तो यहाँ पर जो है परमेश्वर एक भस्म करने वाली आग है। लिखा जब अंत के दिनों में, जब दुनिया का अंत होगा, जब प्रभु यीशु मसीह आएगा तो आग उसके आगे आगे भस्म करती हुई आएगी, यानी बुराई को जलाती हुई आएगी। और कुलुस्सियों 1 अध्याय उसके 15वें पद में लिखा हुआ है कि यीशु मसीह जो है आदर्श परमेश्वर का प्रतिरूप है, यानी वो भी एक भस्म करने वाली आग है, जो परमेश्वर का वचन इस बात को कहता है। फिर जब हम वचन के बारे में पढ़ते हैं, यिर्मयाह 23 और उसका 29 पद, क्या मेरा वचन आग सा नहीं है? परमेश्वर क्या कह रहा है यिर्मयाह के द्वारा, क्या मेरा वचन आग सा नहीं है? अब वचन क्या है? वचन जो है वो आग है परमेश्वर की, मगर वचन है क्या? जब हम यूहन्ना 1:1 पढ़ेंगे तो वहां लिखा है आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था, वचन ही परमेश्वर था। जी हाँ, जब हम उसके बारे में पढ़ते हैं उसी के 14वें पद में तो लिखा वचन देहधारी हुआ। अब किस रूप में वचन देहधारी हुआ? प्रभु यीशु मसीह के रूप में। जी हाँ, वचन किसको कहा गया है? यीशु मसीह को कहा गया। तो यीशु मसीह क्या है? एक आग है, और वो आग उसकी आंखों से निकलती हुई दिखाई दे रही है या उसकी आंखों में दिखाई दे रही है। इतनी चमक, इतनी शुद्धता, इतना पवित्रता जो है उसके अंदर दिखाई दे रही है। ये समझने वाली बात है। और जब हम पीतल के पांव बारे में पढ़ते हैं, यीशु मसीह के पांव जो है वो पीतल के समान है, उत्तम पीतल के समान है। तो पुराने नियम में जब हम पढ़ेंगे तो दो हमने खंभों के बारे में पढ़ा था कि पवित्र स्थान के बाहर दाहिने और बाएं दो खंभे हुआ करते थे, और उन दो खंभों के नाम क्या थे आप उनको पढ़ सकते हैं। पहला राजा 7 अध्याय 15 से 22 और दूसरा इतिहास 3 अध्याय उसका 15 से 17 पद तक। वहां पर दो खंभों के बारे में दिया गया है और उन दो खंभों के नाम भी रखे गए थे, यकीन और बुआज। जी हाँ, यकीन का अर्थ वे स्थिर रखे और बुआज का अर्थ उसी में बल है। तो यहाँ पर जो है, जो नया यरूशलेम दिखाया जा रहा है, परमेश्वर का जो मंदिर है, जब आप प्रकाशित वाक्य 21, 22, 23 पढ़ेंगे तो वहां लिखा है यीशु मसीह जो है नए यरूशलेम का मंदिर है और उसके पांव जो हैं वो दो खंभों का काम करते हैं। जी हाँ, उसके पांव जो है दो खंभों का काम करते हैं, यकीन और बुआज की तरह। जी हाँ, जो यकीन और बुआज जो खंभे थे पुराने समय में पवित्र स्थान में, यहाँ पर यीशु मसीह का वही है कि यीशु मसीह जो है वो अपने लोगों को स्थिर रखेगा और यीशु मसीह जो है उन्हें बल देगा, अपनी सामर्थ्य। बल देने का मतलब है अपनी सामर्थ्य और शक्ति देगा। यानी ये दोनों चीजें यीशु मसीह के अंदर जो है वो पाई जाती हैं। जी हाँ, आइए हम पांचवें रूप के बारे में पढ़ते हैं, जो यीशु मसीह का पांचवा रूप है, आत्मिक रूप है या आत्मा का रूप है। उसकी यीशु मसीह जो है आत्मा है, उसका रूप है। मैं मेरे साथ निकाल सकते हैं प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय उसका पहला पद। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, सरदिस की कलीसिया के दूत को ये लिख, जिसके पास परमेश्वर की 7 आत्माएं और 7 तारे हैं, वो ये कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं, तू जीवित तो कहलाता है पर है मरा हुआ। अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर परमेश्वर का वचन देखिए, दो चीजें यहाँ पर देंगे हम, अब ज्यादा आगे नहीं जाएंगे। क्या कहाँ तक पढ़ेंगे? जिसके पास परमेश्वर की 7 आत्माएं और 7 तारे हैं। ध्यान दीजिएगा, जिसके पास परमेश्वर की 7 आत्माएं हैं। 7 आत्माएं होने का मतलब क्या है? अब यहाँ पर लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। 7 आत्माएं का मतलब आप यशायाह 11 अध्याय उसके 2 पद को पढ़ लीजिएगा, वहां 7 आत्माओं का जिक्र लिखा हुआ, कौन कौन सी? परमेश्वर के आत्मा, परमेश्वर के भय की आत्मा, बुद्धि की आत्मा, समझ की आत्मा, ज्ञान की आत्मा, उसके भय की आत्मा, ये सारी 7 आत्मा हैं। और ये सारी आत्माएं किसमें दिखाई देती हैं? यीशु मसीह में दिखाई देती हैं। वो जो 7 दीपक परमेश्वर के सिंहासन के सामने जल रहे हैं वो परमेश्वर की 7 आत्माएं हैं। वो उन आत्माओं का जो यहाँ पर रूप दिया गया है वो प्रभु यीशु मसीह का रूप दिया गया है, जो यहाँ पर लिखा जा रहा है, जिसके पास परमेश्वर की 7 आत्माएं हैं। ध्यान कीजिएगा, यहाँ पर परमेश्वर की 7 आत्माएं और 7 तारे दोनों अलग अलग हैं। अक्सर लोग क्या करते हैं कि जो 7 कलीसियाएं हैं उनके दूत को ही वो 7 आत्माएं समझ बैठते हैं। देखिए दूत अलग है, मैंने पिछले संदेश में भी कहा और अभी भी कह रहा हूं, इसलिए इनको समझना जरूरी है। यहाँ पर मैं एक बार फिर से आपको रिपीट करना चाहूंगा कि यशायाह 11 अध्याय उसके 2 पद में जो सात आत्माओं का वर्णन है, क्या है? यहोवा का आत्मा, बुद्धि का आत्मा, समझ का आत्मा, युक्ति का आत्मा, पराक्रम का आत्मा, ज्ञान का आत्मा, यहोवा के भय का आत्मा। ये सात आत्माएं, और लिखा है ये उसके ऊपर ठहरी रहेंगे। किसके ऊपर? वो यीशु मसीह का वहां पर वर्णन है, यीशु मसीह के ऊपर जो है वो ठहरी रहेंगी। और इसलिए ये सात आत्माएं जो हैं वो जिससे यीशु मसीह परिपूर्ण है, या आप ये कह सकते हैं कि यीशु मसीह के ये सात आत्मिक रूप हैं जो हर कलीसिया में अलग अलग तरीके से दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ, यहाँ पर परमेश्वर का वचन, आप सात तारे आप जानते हैं ये सात कलीसियाओं के दूत हैं, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं, ज़्यादा आपको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर सिर्फ थोड़ा सा ये बताना चाहते हैं कि यीशु मसीह का हर कलीसिया में अपना एक आत्मिक रूप है और उस रूप का अपना एक मतलब है, जो हम सात कलीसियाओं का जब वर्णन करेंगे तो इसके अंदर हम पढ़ेंगे। छठा जो है परिचय है यीशु मसीह का, प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय और उसका 7वां पद है। यहाँ लिखा है, फिलदिलफिया की कलीसिया के दूत को ये लिख, जो पवित्र और सत्य है और जो दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता है, वो ये कहता है कि। अब यहाँ बड़े समझने वाली बात है। देखिए, सबसे पहली बात क्या है, जो पवित्र और सत्य है। यहाँ पर दोनों चीजें, जो पवित्र है और सत्य है। अब परमेश्वर का वचन जब हम पढ़ते हैं, देखिए पवित्र और सत्य कौन है? प्रभु यीशु मसीह है। हम लोग जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि वो पवित्र और सत्य है। जब हम यूहन्ना 8 अध्याय उसका 32 पद पढ़ेंगे तो वहां लिखा है सत्य को जानो और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। देखिए बिल्कुल साफ लिखा है, सत्य को जानो और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। और जब हम इसी का यूहन्ना 8 का 36 पद पढ़ेंगे तो वहां लिखा है यदि तुम पुत्र को जानोगे तो पुत्र तुम्हें स्वतंत्र करेगा। जी हाँ, तो यहां पर बात किसकी हो रही है? यीशु मसीह को। सत्य को जानने की वाली बात जो है वो यीशु मसीह की हो रही है कि सत्य को जानो, और पवित्र तो वो है। परमेश्वर का वचन भी इस बात को कहता है कि प्रभु यीशु मसीह जो है वो पूर्ण रूप से पवित्र है, उसके अंदर लेश मात्र भी बुराई जो है वो दिखाई नहीं देती है। दूसरी चीज जो है यहाँ पर लिखा है कि वे दाऊद की कुंजी रखता है जिसके पास दाऊद के सिंहासन का अधिकार है। देखिए दाऊद की कुंजी रखने का मतलब क्या होता है? कुंजी का मतलब होता है अधिकार। पिछले संदेश में भी हमने देखा था कि कुंजी का मतलब होता है अधिकार। मान लीजिए आपका पड़ोसी अगर कहीं जाता है और वो आपको अपने घर की चाबी देकर जा रहा है, कुंजी का मतलब होता है चाबी, अगर चाबी देकर जा रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो आपको आपके हाथ में अपना घर का पूरा अधिकार देकर जा रहा है।
यानी आप उसके घर के अधिकारी हो गए, आपके अधिकार में वो घर हो गया। तो यहां पर कहने का मतलब है दाऊद की कुंजी होने का मतलब क्या है? यहां पर लिखा हुआ है जो दाऊद का सिंहासन है, जो दाऊद का राज है, उसका अधिकारी यीशु मसीह है। उसके हाथ में उसके राज का, उसके सिंहासन का अधिकार है। जो प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताया जाता है, यहाँ पर लिखा हुआ है कि वो ये कह रहा है, ये ध्यान देने की बात है। और दूसरी तीसरी जो महत्वपूर्ण बात है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता है। यशायाह 22 और उसका 22 पद जब आप पढ़ेंगे तो यहां पर क्या लिखा है, मैं दाऊद के घराने की कुंजी उसके कंधे पर रखूंगा और वह खोलेगा और कोई बंद ना कर सकेगा, वह बंद करेगा और कोई खोल ना सकेगा। ये पावर जो है ये यीशु मसीह के अंदर दिखाई दी है कि उसको दाऊद की संतान भी कहा गया है और वो दाऊद के वंश से आया भी है। मनुष्य रूप की जब हम बात करते हैं तो वहां लिखा है। तो कहने का मतलब है प्रभु यीशु मसीह के पास एक ऐसी पावर है कि उसके अगर उसने बंद कर दिया है, अगर उसने कोई भी चीज बंद कर दी, अगर उसने किसी चीज को ना कर दी, तो कोई भी चीज उसको खोल नहीं सकती, यानी हाँ नहीं करा सकती। और अगर उसने कोई चीज खोल दी है और उसने कहा ये चीज इसके लिए है और इसको कोई नहीं, तो उसको कोई रोक नहीं सकता है। यीशु मसीह के पास एक ऐसी पावर है। अय्यूब 12 और उसके 14 पद में क्या कहता है, देखो जिसको वे ढा दे वे फिर बनाया नहीं जाता, जिस मनुष्य को वे बंद करे वे फिर खोला नहीं जाता। बड़े समझने वाली बातें हैं कि अगर प्रभु यीशु मसीह ने कोई चीज ढा दी, तहस नहस कर दी, खत्म कर दी, फिर उसको कोई बना नहीं सकता। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा, bible से देना चाहूंगा। सदोम और अमोरा का आज इतिहास पढ़ लीजिए आप। सदोम और अमोरा को यीशु मसीह ने नाश कर दिया। आज वो जगह जो है बिल्कुल भी पनप नहीं सकती है, उसके ऊपर कुछ भी बनाया नहीं जा, आज भी वो वीरान पड़ी हुई है। ये सबसे बड़ा उदाहरण है, सबसे बड़ा उदाहरण जो है ये देखने को मिलता है। और लिखा है जिस मनुष्य को वो बंद कर दे, जिसकी जिंदगी का, जिसका खाता ही बंद कर दे, और अगर वो जीवित भी है उसका रहन सहन खाना पीना सब बंद कर दे, उसको फिर देने वाला कोई नहीं होता है। ये बड़ी महत्वपूर्ण बातें जो है वो है, उसका परिचय जो है वो यहाँ पर दिखाई देता है। तो ये छठी जो उसका जो छठा परिचय है, यानी छठी कलीसिया के लिए जो परिचय है, या छठी कलीसिया के लोगों का जो समय काल है, उन लोगों के लिए जो है उसका रूप जो है, उसका आत्मिक प्रगटीकरण जो है वो दिखाया जा रहा है। चलिए, ये सारी भविष्यवाणी जो है यीशु मसीह में पूरी होती है। सातवां परिचय देखते हैं, निकाल लीजिए प्रकाशित वाक्य 3 अध्याय उसका 14वां पद। लौदीकिया की कलीसिया के दूत को ये लिख, जो आमीन और विश्वास योग्य और सच्चा गवाह है और परमेश्वर की सृष्टि का मूल कारण है, वो ये कहता है।
की। अब यहां पर क्या लिखा हुआ है कि जो आमीन है, आमीन जो है एक इब्रू शब्द है। इब्रू शब्द जो है वो है, इसका मतलब होता है ऐसे ही हो। हम जब प्रार्थना करते हैं परमेश्वर से, जब हम मांगते हैं और लास्ट में कहते हैं यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन, इसका मतलब क्या होता है कि प्रभु हमने जो आपसे निवेदन किया है, जो हमने प्रार्थनाएं करी हैं, जो हमने हमारी डिमांड है, जो हमने मांगा है, वो यीशु मसीह नासरी के नाम में पूरी हो जाए या ऐसा ही हो जैसा हमने मांगा है। इसका जो अर्थ है, इसका ये अर्थ है आमीन। यानी यीशु मसीह का यहाँ पर जो है सातवीं कलीसिया, ध्यान दीजिए, लौदीकियाई कलीसिया काल, और ये लौदीकियाई कलीसिया काल चल रहा है। लौदीकियाई कलीसिया काल के लिए क्या कहता है कि यहाँ कहता है कि जो आमीन है, आमीन का मतलब जिसके लिए वो सब कुछ ऐसे ही होने देता है जैसा उसकी इच्छा के अनुसार जो है वो मांग रहा है या निवेदन कर रहा है। वो कह रहा है मैं आमीन हूं, मैं ऐसे ही करूंगा जैसा तुम मांग रहे हो, जैसे तुम्हारी डिमांड है। मगर मांगना किसकी? प्रभु यीशु मसीह की इच्छा के अनुसार चाहिए, तब आमीन पूरी होती है। आप कुछ भी मांग लीजिए कि साहब मेरे पड़ोसी का बेड़ा गर्क हो जाए, वो मर जाए, वो ऐसा हो जाए, और मुझे क्या कहते हैं धन दौलत मिल जाए, मुझे एक अच्छी लग्जरी गाड़ी मिल जाए, मुझे ये मिल जाए। मुझे एक बात समझ में नहीं आती, जब पहली बात तो इस तरीके की प्रार्थनाएं जो हैं वो करनी नहीं चाहिए। दूसरी चीज़, बहुत से लोगों को अगर गाड़ी मिल गई, फोर व्हीलर मिल गया, तो कहते हैं गॉड गिफ्ट। अरे भैया, क्या परमेश्वर पक्षपात करता? तुम्हें उसने गाड़ी दे दी, फोर व्हीलर दे दी, हमें क्यों नहीं देगा? ऐसा नहीं है, ये गॉड गिफ्ट नहीं होता है। आप संसारिक तरीके से कमा रहे हैं, संसारिक तरीके से खरीद रहे हैं, संसारिक तरीके से ले रहे हैं, वो गॉड गिफ्ट नहीं होता। आत्मिक चीजें अलग होती हैं, आत्मिक चीजों को इनसे नहीं जोड़ा जाएगा। अगर यही गॉड गिफ्ट देखें तो बहुत से दुनिया में ऐसे ऐसे लोग हैं कि ऐसी ऐसी गाड़ियां खरीदते हैं और इतनी गाड़ियां हैं तो हम समझे कि परमेश्वर ने उन्हें गॉड गिफ्ट दी है। तो ये सब बेकार की बातें होती हैं, सोच होती है कि हम परमेश्वर को क्या दिखा रहे हैं कि परमेश्वर जो है, प्रभु यीशु मसीह जो है वो पक्षपात करता है, हमें देता है, तुम्हें नहीं दे रहा है। ये चीजें गलत हो जाती हैं और यही चीज जो है हमें प्रभु यीशु मसीह से दूर ले जाती हैं। और जब हम प्रार्थना करने जाते हैं और आमीन बोलते हैं, आमीन हमारी पूरी नहीं होती है। क्यों नहीं होती? क्योंकि हम गलत तरीके से सोच रहे हैं, गलत तरीके से समझ रहे हैं, गलत तरीके से प्रार्थना कर रहे हैं। ये बड़ी सोचने की बात है, सीधी सी बात है। अब ध्यान दीजिएगा, सात ऐसी चीजें मैं आपको बताने जा रहा हूं जिसके बीच में, जो आमीनों के बीच में है, शुरू में भी आमीन है और अंत में भी आमीन है। ऐसे ही हो हमारे जीवन में। क्या चाहता है परमेश्वर कि ऐसा हो हमारे जीवन में? देखिए, उसके इन चीजों को समझना हमारे लिए बड़ा जरूरी है। प्रकाशित वाक्य 7 अध्याय और उसका 12वां पद पढ़ रहा हूं, ध्यान दीजिएगा बहुत ध्यान से। आमीन, हमारे परमेश्वर की स्तुति और महिमा और ज्ञान और धन्यवाद और आदर और सामर्थ और शक्ति युगानुयुग बनी रहे, आमीन। अब यहां पर पहले भी आमीन है, लास्ट में भी आमीन है। और दूसरी बात क्या लिखी है, हमारे परमेश्वर की। अब हम इसको इस तरीके से पढ़ेंगे, हमारे परमेश्वर की स्तुति, हमारे परमेश्वर की महिमा, हमारे परमेश्वर का ज्ञान, हमारे परमेश्वर का धन्यवाद और हमारे परमेश्वर का आदर, हमारे परमेश्वर की सामर्थ, हमारे परमेश्वर की शक्ति युगानुयुग बनी रहे, युगानुयुग बनी रहे। यानी हमारे जीवन में भी। अब आमीन किसके लिए है? अब आमीन तो वो लोग कलीसिया के लोगों, या ये जो समय काल चल रहा है हमारे लोगों के लिए है। और ये चीजें हमारे जीवन में, ये चीजें तो दिखाई नहीं देती, इन चीजों के लिए तो हम आमीन कह नहीं रहे, इन चीजों के लिए तो हम धन्यवाद दे नहीं रहे, इन चीजों के लिए तो हम ये कह नहीं रहे कि परमेश्वर ने हमें गिफ्ट दिया कि उसने अपनी सामर्थ्य दी, परमेश्वर ने हमें गिफ्ट दिया कि हम उसका आदर करने पाए। भैया संसारिक चीजों के लिए कह रहे हैं गॉड गिफ्ट, परमेश्वर की चीजों के लिए कहिए ना, जिन चीजों को वो चाहता है कि आप उनको बोलें कि परमेश्वर ने दिया है, ये गॉड गिफ्ट है मेरे लिए, कि हमें परमेश्वर का स्तुति आत्मा सच्चाई से कर सकता हूं या कर सकती हूं, परमेश्वर का आदर आत्मा सच्चाई के साथ कर सकता हूं या कर सकती हूं, परमेश्वर का ज्ञान मेरे पास है और परमेश्वर की महिमा मैं कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं आत्मा और सच्चाई के साथ। वो कहें कि हाँ परमेश्वर ने मुझे गॉड गिफ्ट दिया है, परमेश्वर ने मुझे जो है गिफ्ट दिया हुआ है। तो ये जो चीजें हैं, और वो क्या कहता है, वो विश्वास योग्य और सच्चा गवाह है। किसका? यानी परमेश्वर का, सारी सृष्टि का विश्वास योग्य और सच्चा गवाह जो है वो प्रभु यीशु मसीह जो है वह है। यहाँ लिखा हुआ है, परमेश्वर का वचन इस बात को कहता है ना, जब हम परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं का 7 अध्याय उसके 5 पद में है, क्या लिखा हुआ है? मित्र पर वरन परम मित्र पर भी भरोसा ना करना, बल्कि अपनी अर्धांगिनी से संभल कर बोलना। आज इस दुनिया में विश्वास की योग्य कोई नहीं है। अगर विश्वास की योग्य कोई है तो वो सिर्फ एक है, जिसका नाम यीशु मसीह है। जी हाँ, जिसका नाम यीशु मसीह है वो सिर्फ विश्वास के योग्य है और कोई नहीं है। और लिखा है, और परमेश्वर की सारी सृष्टि का मूल कारण है। मूल कारण का मतलब क्या है कि आरंभिक जो है, सृष्टि का जो आरंभ है सृष्टि का, वो प्रभु यीशु मसीह। वो कहता ना कि सब कुछ उसी के लिए और उसी में और उसी के लिए जो है वो सिरजा गया है। जब हम परमेश्वर के वचन को, जब आप कुलुस्सियों 1 अध्याय उसका 16 और 17वां पद पढ़ेंगे तो वहां पर लिखा हुआ है सब कुछ उसी के लिए, उसी में और उसी के द्वारा जो है वो सिरजा गया। और सब कुछ, सब जितनी भी सृष्टि है या जितनी भी चीजें हैं सब उसी में स्थिर रहती हैं। जी हाँ, प्रभु यीशु मसीह में। तो इसलिए जो है वो सारी सृष्टि का क्या है, मूल कारण है। और कैसे मूल कारण है कि वचन के रूप में। जैसे आदि में वचन था, आदि में क्या था? सबसे पहले वचन था, वचन के अलावा और कुछ नहीं था, और वचन देहधारी हुआ। कौन देहधारी हुआ? वचन जो है वो देहधारी हुआ। किस रूप में? यीशु मसीह के रूप में। तो मूल कारण सृष्टि का जो आरंभ है, जो पहले क्या चीज उत्पन्न हुई? वचन उत्पन्न हुआ। पहले वचन था आदि में और वो आया, उसके बाद सृष्टि की रचना हुई है उस वचन के द्वारा, उस वचन के लिए, उस वचन में, और उस वचन में स्थिर है, और उसका नाम है यीशु मसीह। तो आपने देखा यीशु मसीह के ये आत्मिक सात रूप जो हैं, यीशु मसीह जो है यीशु मसीह उस नए यरूशलेम के मंदिर का दीपक है, और वो दीपक जो है वो आत्मा को प्रकट करता है, और वो सात आत्माएं यीशु मसीह में परिपूर्ण करती हैं। जैसे मैं एक एग्जाम्पल देकर खत्म करना चाहूंगा कि मूसा के अंदर जो आत्मा थी, हमने पिछले संदेशों में भी सीखा था कि मूसा के अंदर जो आत्मा थी उसमें से निकालकर परमेश्वर ने 70 प्राणियों में वो आत्मा डिवाइड कर दी। तो अब ये देखिए, ये तो परमेश्वर का कार्य है, उस आत्मा को किन रूपों में वो डाल सकता है, किस किस के अंदर डाल सकता है, उसी एक आत्मा को। वही एक आत्मा यीशु मसीह है, और जो सात रूपों में सात कलीसियाओं के अंदर प्रकट होती है। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों, इस भेद को मुझे उम्मीद है कि आपने अच्छे से समझा होगा कि सात दीपक सात कलीसियां हैं और सात दीपक वो सात आत्मा हैं, और वो सात आत्माएं क्या हैं जो कलीसिया में किस तरीके से और किस रूप में वास करती हैं। प्रभु आप सबको आशीष दे, आमीन।